उनके जीवन के कई पहलू हैं, पर सबसे महत्वपून पहलू ये है कि वे एक बुद्ध हैं, ये उनका नाम नहीं है, उनका नाम कौतम सिद्धार्थ है, लेकिन वो एक बुद्ध हैं, बुद्ध का मतलब है वे अपने तार्किक बुद्धी से उपर उड़ गए हैं, बु का अर्थ है बुद्धी, धा का अर्थ है धाद, बुद्धी यानि तारकिक बुद्धी, धाद यानि जो उससे उपर है, जो अपनी तारकिक बुद्धी से उपर होता है उससे बुद्ध कहते हैं, जो अपनी तारकिक बुद्धी में होता है वो इनसान हमेशा दुखी रहता है, कुछ होता है तो दुखी, कुछ नहीं होता तो दुखी, हर तरह से मतलब अगर वे बुद्धी के नीचे हैं, तो हम उन्हें बुद्धु कहते हैं अगर आप तारकिक बुद्धी से उपर हैं, तो आप बुद्ध हैं अगर आप तारकिक बुद्धी के नीचे हैं तो आप मुर्ख हैं अगर आप तारकिक बुद्धी में हैं तो आप लागातार दुखी हैं तो वे बुद्ध कैसे बने उन्होंने अपने जीवन में कई चीजें आजमाई वे एक छोटे से राज्य के राजकुमार थे या एक महान संत बनेंगे जब उन्होंने ये भविश्यवानी की तो उनके पिता थोड़ा परिशान हो गए वो नहीं चाहते थे कि उनका पुत्र एक महान संत बने वो उसे एक महान राजा बनाना चाहते थे तो उन्होंने तै कि वे उसे दुख से दूर क्योंकि उन्होंने सोचा कि किसी दुख या पीड़ा को देख कर वो संत बन सकता है तो उन्होंने उसे पूरे सुख में रखा बहतरीन भोजन, कपड़े और हर बहतरीन चीज जब गौतम 19 साल के थे उनके पिता ने उनकी शादी एक बहुत सुन्दर युवा इस्त्री से कर दी उनको बाकी समाद से अलग एक महल में रखा गया जहां वे पूरे सुख में रहते थे और कभी कोई दुख नहीं देखते थे एक दिन उन्होंने सोचा कि शहर में रत से घूमा जाए उन्होंने सार्थी से कहा मुझे शहर में घूमाऊ तो वो घूम ही रहे थे कि उन्होंने एक बुड़े आदमी को देखा और वो ऐसे चल रहा था उन्होंने अपने जीवन में कभी कोई बुढ़ा आदमी नहीं देखा था उनके पिता ने उन्हें इस सब से बचा कर रखा था उन्होंने पूछा उसको क्या हुआ तो सार्थी ने कहा अरे वो आदमी बस बुढ़ा है ये कैसे होता है उन्होंने पूछा उसने कहा हर कोई एक दिन बुढ़ा होता है उन्होंने खुद को देखा, वो एक सुन्दर यूवक थे क्या, मैं भी? सार्थी बोला, हर कोई, हर कोई बुड़ा होता है लंबा जीने पर लोग बुढ़े हो जाते हैं ये उनके लिए एक एहसास था, मैं ऐसा हो जाऊंगा? तब उन्होंने सडक पर एक आदमी को लेटे वे देखा, जिसे कोई बिमारी थी वो उठ नहीं पा रहा था, बहुत तकलीफ में था उन्होंने कहा, रुको, इसको क्या हुआ, वो क्या कर रहा है? वो बुला, अरे, वो बिमार है इसका क्या मतलब है? उसने कहा, ये शरीर कभी-कभी बिमार हो जाता है ऐसा किसी को भी हो सकता है, ये बस किसी को भी हो सकता है मुझे, एक राजकुमार को, ये मुझे भी हो सकता है, ये किसी को भी हो सकता है फिर उन्होंने खुद को देखा, रहे, मैं ऐसा हो सकता हूँ फिर वे आगे बढ़े, गौतम इससे बहुत परेशान थे तब उन्होंने एक शव यात्रा देखी लोग एक आदमी का शव लेकर जा रहे थे इस आदमी को क्या हुआ? अरे वो मर गया इसका क्या मतलब है? ये हरेको होता है, इसे कोई नहीं बच सकता तब उन्होंने कहा, मैं क्या कर रहा हूँ? बस खाना, सुक भोगना और बेकार की चीज़ें मैं अपने साथ क्या कर रहा हूँ? और उनके अंदर संगहर्ष और उथल-पुथल मच गई अचानक एक राजकुमार होना, ये सुक भोगना और ये महल वेगर अचानक, उनके लिए बिखर गए और वे सोचने लगे, इस सब का तुक क्या है? ये शरीर बुढ़ा होगा, ये बिमार पड़ सकता है और ये जरूर मर जाएगा. मैं अपना पूरा जीवन इसमें किसलिए लगा रहा हूँ? लेकिन तब तक उनका एक छोटा बच्चा था, उन्होंने अपनी पत्नी और बच्चे को देखा वे उस प्यारी पत्नी और उस सुन्दर छोटे से बच्चे को छोड़ नहीं पाए वे संघर्ष, संघर्ष और संघर्ष करते रहे तब तक सवा साल गुजर गया जब वो बालक डेड़ साल का था, वे और नहीं रुक पाए आधी रात को एक चोर की तरह, बिना किसी को बताए वो महल से बाहर निकले और हमेशा के लिए चले गए वे खोजने निकले थे कि मैं इस जीवन के सत्ते को जानना चाहता हूं वो एक मठ से दूसरे मठ में घूमते रहे ये वो दिन थे जब भारत में कई तरह की पदतियां स्थापित थी एक समय था जब अठारा सो से जादा पदतियां थी मेरा मतलब सिर्फ संस्थाओं से नहीं है साधना करने के अठारा सो तरीके योग के अठारा सो अलग अलग तरीके उस किस्म के नहीं जो आप कैलिफोर्निया में देखते हैं कोई ऐसे कर रहा है कोई वैसे कर रहा है ये वाकई जटिल तरीके थे आज मेडिकल साइंस जैसी होती जा रही है वैसे 25 साल पहले अगर आपको मेडिकल जांच करानी होती तो आप बस अपने फैमिली डॉक्टर से मिलते थे आज आपके शरीर के हर हिस्से के लिए डॉक्टर मौजूद है कुछ साल पहले मेरे घुटने में चोट लगी थी क्योंकि मैं फुटबॉल खेल रहा था और मेरे घुटने में कुछ तूट गया और मुझे वहां से जाना था और फिर भाशन देना था इसी घुटने की चोट की वज़े से मैंने गॉल्फ अपनाया किसी ने मुझे कहा मुझे एक गॉल्फ किट भेंट किया और कहा सद्गुरू आप कोई दूसरा खेल खेलने के लिए अब बुड़े हो गएं तो आप बस गॉल्फ खेलिए तो मैं अटलांटा में कहीं बैठा था किसी जगे भाशन दे रहा था तब मुझे दर्द था और मैं हिल भी नहीं पा रहा था तो फिर आखिर में मेरा मतलब है कि जब मैं बोल रहा था एक आदमी ने हाथ उठाया मुझे लगा कि वो प्रश्न पूछना चाहता है लेकिन उसने का सद्गुरू इसके बाद मैं आपके घुटने की जांच करना चाहता हूँ मैं घुटने का डॉक्टर हूँ तो मैंने का अच्छा आप हड़ियों की डॉक्टर है उसने का नहीं नहीं मैं घुटने का डॉक्टर हूँ तब मैंने पूछा दाया घुटना या बाया आप किसके डॉक्टर हैं तो विशेशक्यता विशेशक्य बनना बढ़ रहा है शायद 50 सालों में एक समय आएगा कि अगर आप मेडिकल जांच कराना चाहें तो चेक अप के लिए 100 डॉक्टरों की जरुवत होगी जब तक आप ये 100 अपॉइंट्मेंट ले पाएंगे तब तक शायद आपको कबर खोदने वाले की जरुवत होगी तब ये बेतुका बन जाएगा आप तीन डॉक्टरों के पास गए ये तो ठीक है अब पाँच डॉक्टरों के पास गए ये चलेगा अगर ये 50-100 डॉक्टर बन जाता है तो ये बेवकूफी होगी है ना योग पदती के साथ ऐसा ही हुआ लोग बहुत छोटी-छोटी चीज़ों में विशेशग्य बन गए हर विशेशग्यता अपने आप में बहुत पहली हुई थी किसी ने आकर अभी मुझे बताया दांतों के डॉक्टर यहां है ठीक है छोड़ देते हैं मिसाल के लिए दंत चिकित सा बस 32 दांत होते हैं ठीक है वे 9 साल पढ़ते हैं 32 दांत और 9 साल की पढ़ाई इसके बावजूद वे इसके बारे में हर चीज़ नहीं जानते शृष्टी की प्रकृती ही ऐसी है अगर आप एक बार में एक दांत का अध्यन करें तो आप देखेंगे कि हर दांत में कुछ खास होता है एक व्यक्ती बस एक दांत के बारे में जानने में पूरा जीवन लगा सकता है कल्पना कीजिए कि अपने मुँ की जांच के लिए आपको 32 डॉक्टर की जरुवत हो आप एक त्रासदी बन जाएंगे हैं न तो जैसे जैसे विशेशग्यता बढ़ेगी एक सीमा के बाद ये हासेपद बन जाएगा यही योग के साथ हुआ इसने वो सीमा पार कर ली जहां योग की अठारस सो अलग-अलग विशेशग्यताएं हो गए इसी दौरान पतंजली हुए और उन्होंने हर चीज़ को योग सूत्रों में बान दिया ताकि इसका अंतहीन फैलाव कम से कम हो जाए तो जब गौतम हुए वो पतंजली के बाद का समय था फिर भी कई चीज़ें मौजूद थी तो वो एक पद्दती से दूसरी पद्दती में गए उन्होंने समाधी के आठ विभिन तरीकों का अनुभव पाया हम समाधी की बात कर रहे है उन्होंने समाधी के आठ अलग-अलग तरीकों का अनुभव पाया उन्होंने पाया कि वो सभी शांदार अनुभव थे लेकिन फिर भी उनसे वे मुक्त नहीं हुए तो इस स्थिती में वो एक समान की तरफ गूम रहे थे अभ्यास की एक खास पददी को समान कहते हैं उनका बुनियादी अभ्यास है कि वे कभी खाना नहीं मांगेंगे वे भोजन की खोज में नहीं जाते क्योंकि वे जीवन चलाने के मूल सहज सभाव को हराना चाहते हैं चाहे जो हो आप हमेशा भोजन खोजते हैं कृपया इसे समझिये आप इसे कई तरीकों से जटिल बना सकते हैं लेकिन मूल रूप से आप अर्थ विवस्था के बारे में इतनी जादा बाते करते हैं इसका मतलब है आप हमेशा बस जीवन चलाने के बारे में सोच रहे हैं न जीवन चलाने को बढ़ा चड़ा दिया गया है पर ये जीवन चलाना ही है तो उनके लिए एक बुनियादी साधना है कि आप अपने जीवन चलाने के सभाव को हमेशा अंदेखा करते हैं आप बस चलते रहते हैं तो समान बस घूमते रहते थे कभी खाना नहीं मांगते थे लेकिन तब की संस्कृती समवेधन शील थी अगर लोग किसे आध्यात्मिक व्यक्ती को घूमते देखते तो वे घर में खाना बना कर उसके पीछे भागते थे और वो जहां भी उसे खाना खिलाते थे क्योंकि वे जानते थे कि वो खाना नहीं मांगेगा आज अगर आप समान बनते हैं तो अपनी मृत्ती होने तक चलते रहेंगे उन दिनों लोग उनकी साधना के प्रती समवेदेन शील थे और जवाब देते थे तो देश में हजारों समान घूमते रहते थे तो गौतम समान बन गए और अगर आप खाना मांग नहीं रहेंगे तब भी आप शहर के पास से गुजरेंगे ताकि भोजन मिल जाएगा लेकिन गौतम ने इसे बहुत गंभीरता से लिया और बस चलते रहें उनमें बस हड़ियां बची थी बस हड़ियां और लटकती चमड़ी वे वैसे हो गए थे तब वो एक जगे पहुँचे जहां निरंजन नदी थी दुरभागे से वो नदी सूख चुकी है अब मौजूद नहीं है बस 18-20 इंच पानी शायद बहाव थोड़ा तेज था वे नदी में उतरे आधी पार करने के बाद उनमें आगे जाने की उर्जा नहीं बची वहीं एक पेड़ की टहनी थी सूखी डाल उन्होंने उसे पकड़ लिया उनमें अगला कदम उठाने की ताकत नहीं थी लेकिन वो ऐसे आदमी नहीं थे कि हार मान ले वो पकड़े रहे हम नहीं जानते कि कितनी देर लोग कहते हैं बहुत लंबे समय तक हो सकता है कि वो दो ही मिनट हो जब आप कमजोर महसूस करते हैं तो वो दो मिनट कई साल जैसे लग सकते हैं जब वो डाल पकड़े हुए थे उन्हें एहसास हुआ कि वो क्या है जिसके लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ वो क्या है मैं पूरे देश में घूम रहा हूँ एक मठ से दूसरे मठ जाते हुए ये सीखा वो सीखा वो क्या है जो मैं खोज रहा हूँ फिर उनको हैसास हुआ कि वाकई कुछ नहीं है ये जीवन सब कुछ है मुझे बस इतना करना है कि उन बाधाओं को हटा दूँ जो मुझे इसे अनुभव नहीं करने दे रही जब उनको हैसास हुआ कि हर चीज उनके भीतरी है खोजने का कोई तरीका नहीं है अचानक उनमें अगला कदम और अगला कदम लेने की ताकत आ गई उन्होंने नदी पार की और आकर उस पेड के नीचे बैठके जो अब बहुत प्रसिद बोधी व्रिक्ष है वो व्रिक्ष बुद्ध से भी जादा प्रसिद हो गया है उस पेड का एक हिस्सा बचा हुआ है या उससे उगा अगला पेड बोध गया में अभी मौजूद है वे पेड के नीचे बैठ गये वो पुर्णिमा की रात थी जो अब 18 मई को आ रही है वे वहाँ बैठे और इस संकल्प के साथ बैठे अपने अस्तित्व की परम प्रकृति को या तो मुझे अभी जान लेना है या मैं बैठा बैठा मर जाऊंगा जब तक मैं इसे जान नहीं जाता मैं अपनी आखे नहीं खोलूँगा जब उन्होंने ये संकल्प ले लिया क्योंकि एक ही समस्या है कि कोई संकल्प नहीं है हर दो मिनट में आपके इरादे बदल रहे है अगर आप पूरी निष्ठा से लगे है तो ये जानने के लिए कि भीतर क्या है कितना समय लगना चाहिए इसे एक पल में हो जाना चाहिए क्योंकि तै करने के लिए कोई दूरी ही नहीं है समय सिर्फ तब लगता है जब कुछ दूरी की यात्रा करनी हो अगर यात्रा के लिए कोई दूरी ही नहीं है अगर मैं पूछों कि आपको यहां बैठने में कितना वक्त लगेगा आप यहां पहले से ही बैठें यह पहले ही यहां है इसमें कोई वक्त नहीं लगेगा तो आप पहले ही जीवित और जारी हैं बोध होने में कोई समय नहीं लगता क्योंकि आपको कोई एक खास चीज नहीं करनी है जब उन्हें ये एहसास हुआ उन्हें पून आत्मग्यान हो गया और चांद चमक रहा था और उन्होंने महीनों से ठीक से नहीं खाया था असल में सालों से वो चार साल से समान थे और उनके आसपास के लोग मेरे विचार से उनके साथ लगभग पांच शिश्य थे इन लोगों को लगा कि वे असली हैं क्योंकि वे खाते नहीं हैं वो वाकई द्रिड हैं और उन्होंने देखा कि वे अब एक आनंद की अवस्था में हैं और वे उनके चेहरे पर चमक देख पा रहे थे तब वे लोग उनके आँखें खोलने और शिक्षा मिलने का इंतजार करने लगे उन्होंने आँखें खोली उनकी ओर देखा मुश्कुरा कर कहा कुछ खाना बनाओ चलो खाते हैं वे पूरी तरह से निराश हो गए उन्हें लगा कि वे भटक गए हैं वे सब चार से आठ साल तक उनके साथ चले जब उनके पास यातना के सिवा कुछ नहीं था जब उन्हें आत्मग्यान हुआ तब उन लोगों ने उन्हें छोड़ दिया क्योंकि वे कुछ गंभीर चीज़ें सुनना चाते थे उन्होंने कहा कुछ पकाव चलो खाते हैं शिश्योंने सोचा हमारा वक्त बरबाद हो गया उनके जीवन में कई सुन्दर घटनाएं हुई है बुद्ध होने के बाद एक दिन वे नदी के किनारे टहल रहे थे और फिर जाकर एक पेड़ के नीचे बैठ गए इसलिए नहीं कि नीचे बैठने के लिए पेड़ सबसे अच्छी जगह है अब जानते हैं चीटियां काट सकती है क्योंकि उन दिनों के सिर्फ वही रियल स्टेट होती थी तब हर जगह इमारते ही इमारते नहीं होती थी तो बैठने के लिए पेड़ एक अच्छी सुख़द जगह होती थी कड़ी धूप में बैठने के बज़ाए आप पेड़ के नीचे बैठते थे अपने काम में माहिर एक ज्योतिश नदी पर आया और किनारे पर पैरों के निशान देखे भारत में किसी भी व्यक्ती के लिए नहाने का हमेशा मतलब होता था नदी पर जाना वो नदियां सूख रही हैं मैं बाद में बताऊंगा नहाने का मतलब हमेशा नदी तो वो नहाने के लिए नदी पर आया और पैरों के निशान देखे एक पूरा एक विज्ञान है या ध्यान देने का तरीका है जिससे किसी के पैर देखकर कोई ये सटीक भविश्यवानी करता है कि वो क्या करेगा तो उसे पदचिन दिखे और वो समझ गया कि ये एक समराट के पदचिन है ऐसे व्यक्ति को दुनिया पर राज करना चाहिए फिर उसे हरानी हुई कि एक जंगल के पास सुनसान जगे पर कोई ऐसा इनसान क्यूं होगा फिर वो पदचिन हों के पीछे गया ये सोच कर कि वो एक समराट से मिलेगा तब उसने इस भिक्षू गौतम को पेड़ के नीचे बैठे देखा जब उसने ये देखा तो सोचा कि या तो मेरा जोतिश पूरा गलत हो गया है या मैं मुर्ख बन रहा हूँ या मैं किसी तरह के भ्रह्म में हूँ यहां क्या हो रहा है तब उसने गौतम के पास जा कर पूछा आप कौन हैं गौतम वस्था गौतम तब एक तरह की जजजीत जैसी अवस्था में थे उन्होंने कहा मैं कोई नहीं हूँ मैं बस कुछ नहीं हूँ लेकिन आपके पैर किसी समराठ की तरह है आपको दुनिया जीतनी चाहिए गौतम बोले वो मैं करूँगा लेकिन युद्ध से नहीं देखिए आप दुनिया को दो तरह से अपना बना सकते हैं या तो जीत कर या शामिल करके हां मैं या तो आप पर कबजा करके आपको बांध कर और आपसे मन चाहा कराके अपना बना सकता हूँ या आपको अपने एक हिस्से के रूप में शामिल करके हां दोनों तरीकों से कोई चीज या कोई इनसान आपका हो जाता है लेकिन अगर आप जीतने का रास्ता लेते हैं तो ये हमेशा आपके लिए सिरदर्द बना रहेगा अगर आप शामिल करते हैं तब इससे जीवन में जबरदस्त प्रगती होगी उन्होंने कहा मैं दुनिया का समराठी हूँ तब उसने कहा आप एक भिक्षू हैं मेरे पास कुछ नहीं है मेरे पास कुछ नहीं है और मैं कुछ नहीं हूँ इसी लिए हर चीज मेरी है यहां तक की गणितज्च्ज्य भी आपको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि शून्य और अनन्त एक ही चीज है तो आपके नो थिन्ग बनने का मतलब ये नहीं कि आप बेकार हो गए आपके no thing होने का अर्थ है आप सब कुछ शामिल करने लगे हैं है नण आपके कुछ होने का मतलब है कि आप सिर्फ वही हो सकते हैं आप no thing है यानि आप जैसे चाहें वैसे हो सकते हैं ये जीवन इसी तरह बनाए, अगर उत्तरदाई होने की आपकी शम्ता पर कोई रोक नहीं है, तो किसी भी पल में आप जो चाहे वो हो सकते हैं न। तो गौतम ने कहा, वैसे भी मैं दुनिया का समराठ हूँ, अगर आपको यही शब्द पसंद है, लेकिन मैं असल में कुछ नहीं हूँ, क्योंकि हर चीज वैसे भी मेरी है, अगर आप देखते हैं कि मैं हर चीज के लिए जिम्मेदार हूँ, तो हर चीज आपकी है न, कोई व्यक्ति आपका कैसे बनता है, उन पर हग जमाने से या उनकी जिम्मेदारी लेने से, क्योंकि आप उनकी जिम्मेदारी लेते हैं, वे आपके बनते हैं, वरना नहीं है, है न, अगर आप जबरदस्ती उन्हें अपना बनाते हैं, तो वे कभी आपके नहीं होंगे, हाँ या ना अगर आप जबरदस्ती किसी पर हग जमाएंगे तो क्या वे कभी आपके होंगे वे आपके कभी नहीं होंगे तो ये जोतिशी बैठ गया उसने कहा आप एक भिक्षू हैं आपके पास कुछ नहीं है और आप कह रहे हैं कि आप जजजीत हैं माफ कीजिए और आप कह रहे हैं मैं कुछ नहीं हूँ और हर चीज आपकी है ये क्या है गौतम ने कहा आप आईए आपके लिए मेरे पास एक तरीका है आप जीवन की भविश्यवानियां करने में व्यस्त हैं मेरे पास योजना है आप जीवन की भविश्यवानियां क्यूं करते हैं आप एक योजना बनाने और उस पर अमल करने में नाकाबिल हैं इसलिए आप भविश्यवानियों पर निर्भर हैं है न हाई या न अगर आप एक योजना बना पाएं और उस पर अमल कर पाएं, तो क्या आप भविश्यवाणियों पर निर्भर होंगे? नहीं, तो गौतम ने कहा, आप भविश्यवाणियां करने में व्यस्त हैं, मैं यहां हूँ, मेरे पास योजना है आईए, मेरी योजना का हिस्सा बन जाएए, हम कुछ अलगी चीज सच कर दिखाएंगे, आपको इस योजना का हिस्सा बनना चाहिए, हम कोई शांदार चीज सच कर सकते हैं यही दुनिया, इसी दुनिया को स्वर्ग में बदला जा सकता है अगर हम सब स्वर्ग की योजना के अनुसार चलें, है न, हाँ या न सवाल सिर्फ यह है, कि एक संभावना और एक वास्तिविक्ता के बीच एक दूरी होती है क्या हमें वो दूरी तै करने का साहस और प्रतिबदता है, बस इतनी सी बात है